क्या आप भी किसी ऐसी चीज़ की तलाश कर रहे हैं जो आपके सफ़ेद हो रहे बालों को काला बना दे, बालों की जड़ों को मजबूत बनाए जिससे बालों का झड़ना रुक जाए, बालों में कालापन आए, बालों में घनापन आए और बालों की लंबाई बढ़ना स्टार्ट हो। आपकी उम्र कम है, आप आसानी से प्री मैच्योर ग्रे हेयर की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। आज आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया आयुर्वेदिक नुस्खा लेकर आई हूँ। रूसी की समस्या दूर होगी, बालों में कालापन और घनापन आएगा। नीम की दो तरह के नीम की पत्तियाँ आप लोग ध्यान से देखिए, ये है कड़वे नीम की पत्तियाँ, कड़वा नीम होता है ये और जगह जगह मिल जाता है। ये एंटीसेप्टिक एंटीबैक्टीरियल होती हैं। नीम की पत्तियाँ हमारे सिर की खुजली, डैंड्रफ की समस्या को दूर करती हैं। ये है मीठा नीम, इसे इंग्लिश में हम लोग करी लीव्स कहते हैं, कढ़ी पत्ता भी कहा जाता है। दोनों ही तरह की पत्तियों का इस्तेमाल कर रही हूँ ताकि स्कैल्प हमारा हेल्दी रहे। करी लीव्स बालों को काला बनाती हैं, करी लीव्स जो होती हैं कमज़ोर बालों को मजबूत बनाने का काम करती हैं। साथ ही साथ अगली चीज़ जो कि यहाँ इस्तेमाल करने वाली हूँ वो है आंवला। आंवला एक ऐसी चमत्कारिक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है दोस्तों, जिसे आपको खाना भी है, बालों पर लगाना भी है। रोज़ एक आंवला खाएं, आप कुछ दिन लगातार खाकर देखें, आपको रिजल्ट दिखाई देने लगेगा। त्वचा पर चमक आएगी, बालों का झड़ना बंद होगा। आंवले को बारीक टुकड़ों में काट लिया है। आप चाहें तो आंवले को साल भर के लिए सुखा सकते हैं, बाजार से भी ले सकते हैं, या मेरे जैसे आंवले का रस तैयार कर सकते हैं आप। यहाँ पर देखिए, मैंने पिछले साल ये आंवले सुखा कर रखे थे जो अभी भी बचा हुआ है, और ये है आंवले का पाउडर जिसे मैं मार्केट से लेकर आई हूँ। कुछ नहीं तो आंवले का पाउडर ले लीजिए। ये क्या है? प्याज का छिलका। प्याज जितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है उसे कई गुना ज़्यादा अनियन पील भी हमारे बालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो तीन तरह की चीज़ें हो गई हैं यहाँ पर, आंवला, करी लीव्स और कड़वे नीम की पत्तियाँ। साथ ही साथ अगली चीज़ जो कि ले रही हूँ यहाँ पर रेड अनियन पील। आपको यहाँ पर लाल छिलके वाले छिलके का इस्तेमाल करना है, प्याज के सफ़ेद छिलके वाले प्याज का इस्तेमाल नहीं करना। जब भी कोई हेयर डाई बनाएं, कोशिश करें दोस्तों लोहे के बर्तन का इस्तेमाल करें। आयरन वेसल में हमारा डाई और भी ज़्यादा ताकतवर बनता है। बालों में आयरन के तत्व भी आ जाते हैं। कुछ पत्तियां डाल दी हैं करी लीव्स की और कुछ कड़वे नीम की पत्तियां, ताकि आपके स्कैल्प में यदि खुजली होती है तो खुजली की समस्या दूर होगी। रूसी डैंड्रफ, कड़वे नीम की पत्तियों का रस जूं, लीक और रूसी की समस्या को भी हटाता है। करी लीव्स जो होती हैं इसमें कुछ ऐसे डार्कनिंग एजेंट होते हैं जो प्रीमेच्योर ग्रे हेयर की समस्या को दूर करती हैं। करी लीव्स में कुछ ऐसे एमिनो एसिड होते हैं, बीटा कैरेटिन होता है जो हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है। एक ऐसा हेयर टॉनिक बनेगा जो आपके हेयर फॉलिकल में मेलेनिन के उत्पादन को बढ़ाएगा। मेलेनिन का प्रोडक्शन जब इंक्रीज होगा तो बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होंगे, लंबे समय तक बालों में कालापन बना रहेगा। बालों की जड़ों को मजबूत बनाएगा। इस हेयर टॉनिक को सप्ताह में दो बार लगाएं। तीन तरह से इस टॉनिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। दस मिनट तक मैंने इसे अच्छी तरह से बॉईल किया है ताकि सारी चीज़ों की गुडनेस इस हेयर टॉनिक में, इस हेयर ग्रोथ टॉनिक में आ जाए, जो आपके बालों को लंबे समय तक काला रखेगा, कमज़ोर बालों को मजबूत बनाएगा, रूसी की समस्या को दूर करेगा, बालों की लंबाई को तेज़ी से बढ़ाएगा। करी लीव्स में जो बीटा कैरोटीन होता है ना, बहुत फ़ायदेमंद होता है दोस्तों। इसीलिए तो करी लीव्स को बोलते हैं चार से पाँच पत्तियां रोज़ खाना चाहिए। आप कुछ दिन इन चीज़ों को करके देखें, आपको अंतर महसूस हो जाएगा। तो बढ़िया अच्छा इसे छान लिया है मैंने। छानने के बाद आप इसे टॉनिक के रूप में सप्ताह में दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं। हेयर वॉश करने से आधा घंटा पहले इस टॉनिक को आप लगाएं। अगर बालों में बहुत ज़्यादा सूखापन है तो एक बड़ा चम्मच नारियल का तेल डालें। कोकोनट ऑयल जो होता है ये हमारे स्कैल्प को हेल्दी बनाता है, मॉइस्चराइज करता है, हमारे स्कैल्प से सूखेपन की समस्या को दूर करता है। आजकल हम लोग अलग से तेल नहीं लगाते हैं तो कम से कम इस हेयर सीरम में लगा लीजिए ताकि बालों की जड़ों को अच्छी तरह से ऑयल भी मिल सके। रुई से लगाएं इस टॉनिक को, ड्रॉपर से लगाएं, जैसा आपको पसंद है उस तरह से लगाएं। अगला तरीका है, अगर आप मेहंदी का इस्तेमाल करते हैं ना तो मेहंदी को इसी हेयर टॉनिक में आप मिक्स करें। अगर इंडिगो का इस्तेमाल करते हैं तो आप इंडिगो पाउडर को इसी टॉनिक में मिक्स करके फिर बालों पर आधे घंटे लगाएं। इंडिगो और मेहंदी दोनों ही एक नेचुरल हेयर डाई हैं। एक पौधे की पत्तियां होती हैं, हर्ब्स होता है, इनकी पत्तियों को सुखाकर पीस कर इनका पाउडर बनाया जाता है और हम तक मार्केट में इस रूप में बेचा जाता है। अब मैंने यहाँ पर मेहंदी को मिक्स कर लिया इसी हेयर टॉनिक में। थोड़ा हेयर टॉनिक मैंने अलग निकाल दिया है क्योंकि बहुत ज़्यादा ये पतला हो जाता, ताकि जब मैं अगली बार हेयर पैक बनाऊँ या फिर टॉनिक के रूप में मैं उसका इस्तेमाल करूँगी। नारियल तेल और कॉफ़ी में ये चीज़ें मिलाकर बालों पर लगा लें। देखिए कैसे नहीं बालों का झड़ना बंद होगा, बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होंगे। कॉफ़ी एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होने के कारण हमारे स्कैल्प को हेल्दी बनाती है, हमारे स्कैल्प के इन्फेक्शन को दूर करती है कॉफ़ी। साथ ही साथ कॉफ़ी भी एक नेचुरल हेयर डाई के रूप में काम करती है। हमारे बालों को आपस में उलझने नहीं देती है कॉफ़ी, हमारे बालों को डिटेंगल करती है, बालों को मैनेजेबल भी बनाती है। मैंने सारी हेल्दी चीज़ों को यहाँ चुन कर लिया है ताकि मेरी ये रेमेडी आपके बालों पर, स्कैल्प पर बहुत अच्छा वर्क कर सके और आप खुश हो जाएं रिज़ल्ट देखकर। उसके बाद मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा, आप मेरे इस वीडियो को दुनिया की किस जगह से बैठकर देख रहे हैं। कमेंट में आप अपना नाम लिखिए, जगह का नाम लिखिए, ताकि अगले वीडियो में मैं आपका नाम अनाउंस कर सकूं, आपको thanks बोल सकूं मेरा वीडियो देखने के लिए। तो मेरे परिवार को वीडियो पसंद आ रहा हो ना तो लाइक कर दीजिएगा।
देखिए, इस पैक को जड़ों से लेकर लंबाई तक आपको लगाना है। ब्रश से लगाएं, हाथों से लगाएं, जिसमें आप कंफर्टेबल हैं। आप इसे पंद्रह दिन में एक बार लगाएं। अगर बाल बहुत ज़्यादा सफ़ेद हैं तो आप सप्ताह में एक बार भी लगा सकते हैं। हाँ, बाल थोड़े थोड़े सफ़ेद हैं मेरे जैसे, मेरे अब मैं मेरी बात मत करें, मैं तो खुद ही 58 ईयर की हूँ। इस उम्र में यदि मेरे कुछ कुछ बाल सफ़ेद हो रहे हैं तब ये बिल्कुल साधारण सी बात है, इसमें कोई चिंता की बात नहीं है। उम्र के साथ बाल का सफ़ेद होना, इतनी उम्र में तो बाल होंगे सफ़ेद। और मैं इसी तरह से नेचुरल हेयर डाई का इस्तेमाल करके अपने बालों को काला करती हूँ। पूरे बालों की लंबाई पर लगाइए, बालों को बांध लीजिए, किसी शॉवर कैप या वेजिटेबल पॉलीथीन से बालों को कवर करें। जिसमें आप कंफर्टेबल हैं वैसे आप इसे लगाते जाइए, इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा ना, आप लोग खुश हो जाएंगे दोस्तों। जितना हो सके नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करें, बाज़ार की केमिकल वाली चीज़ों से अपने स्किन को, अपने बालों को बचा कर रखें। यही केमिकल तो बालों को आजकल उम्र से पहले ख़राब करने लगा है। थोड़ा थोड़ा सा मैं खुद लेती जा रही हूँ, अपने हाथ से ही इसे लगा रही हूँ देखिए। और फिर से इसी तरह से पूरे बालों की लट बनाते जाइए और आपको इसे लगाते जाना है। और इसके बाद मैं एक वेजिटेबल पॉलीथीन को बालों को अपने कवर कर लूँगी ताकि मेरा ये डाई सूखने ना पाए, नहीं तो बाल बहुत ज़्यादा टूटते हैं। इसलिए कोई भी हेयर पैक लगाएं उसमें बहुत ज़्यादा ड्राइनेस नहीं आना चाहिए। इसलिए मैंने यहाँ पर नारियल का तेल डाला है ताकि सूखापन बिल्कुल ना रहे। इसके बाद आपको क्या करना है, आधे घंटे के बाद 45 मिनट भी रख सकते हैं आप, एक घंटा भी रख सकते हैं। जब हेयर वॉश करें, प्लेन वाटर से हेयर वॉश करें, शैम्पू या कंडीशनर का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। मेहंदी है, मेहंदी बालों को पोषण देती है, बालों को प्राकृतिक तरीके से कंडीशन करती है मेहंदी, तो अलग से केमिकल वाला कंडीशनर क्यों लगाना। मेहंदी हेयर डाई की तरह काम करती है, बालों को नरिश भी करती है, जड़ों को मजबूत बनाती है। तो सारी हेल्दी चीज़ें ली हैं तो इसका आपके बालों को बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बस आधे घंटे के बाद प्लेन वाटर से हेयर वॉश करें, वीडियो को लाइक करें।